Night of Champions के ओपनिंग में होता है Seth freaking Rollins versus AJ Styles का World Heavyweight championship का मैच। ऑलरेडी रात में मैंने इसके बारे में बात करी थी कि Seth Rollins जीत चुके हैं फाइनली। थोड़ी सी नी में उनके प्रॉब्लम ज़रूर है, लेकिन फाइनली Seth Rollins जीत चुके हैं एंड वो बन चुके हैं world heavyweight champion. Triple H चाहते हैं टाइटल थमाने के लिए एंड येस फाइनली एक लंबे टाइम के बाद Seth Rollins के पास टाइटल आ चुकी है एंड डेफिनेटली इस काफ़ी डिजर्विंग चीज़ थी अपने Seth Rollins के लिए। एंड मेरे ख्याल से ओपनिंग डब्ल्यू डब्ल्यू ने काफ़ी कमाल की करी थी। लेकिन इसके बाद हमें दिखा देता है नेक्स्ट मैच जो कि होता है Becky Lynch और Trish Stratus का मैच। और इस वाले मैच के अंदर ये भी हमें मैच अच्छा दिखाई देता है। आखिर में मैच के अंदर हमें ये चीज़ दिखा देती है Becky Lynch रिंग के बाहर होती है, लेकिन जो है रिंग के नीचे से आती है यहाँ पर से जोई स्टार्क्स एंड वो अटैक करती है Becky Lynch के ऊपर। एंड इसके बाद जो है Trish Stratus अपना फिनिशर लगाती है एंड इस मैच के अंदर जीत जाती है। तो फिलहाल हमें जो यहाँ पर से चीटिंग के कारण Trish Stratus की विक्ट्री होती हुई दिखा देती है। फिर होता है Mustafa Ali एंड Gunther का मैच और ये मैच ठीक ठाक था एंड इस वाले मैच के अंदर Gunther जो है अपनी चैंपियनशिप को हमें डिफेंड करते हुए दिखा देते हैं एंड इस मैच के अंदर Gunther ने टाइटल को रिटेन किया, लेकिन जो भी है Mustafa Ali के लिए भी काफ़ी अच्छा ये मोमेंट था। फिर हमें दिखा देता है Bainca Belair एंड Auska का मैच एंड इस वाले मैच के अंदर कमाल की चीज़ हो जाती है क्योंकि टाइटल चेंज होता है। Auska एक तरीके से अपने जो है जो उंगलियों के कारण वो जो कुछ जो है Bainca Belair के आंखों में कुछ चीज़ें करती है एंड ग्रीन मिस्ट वगैरह था। एंड इस वाले मैच के अंदर Auska जीत चुकी है एंड Auska बन चुकी है finally new Raw women's champion. तो ये काफ़ी एक बड़ी चीज़ थी जो कि आज night of champions के अंदर हमें दिखाई दी एंड फाइनली Bainca Belair की रेन हो चुकी है। एंड इसके बाद हमें दिखा देता है Rhea Ripley एंड Natalya का मैच। Natalya को पहले वो अटैक करती है Rhea Ripley एंड एक स्क्वैश मैच होता है, मैच स्टार्ट होता है एंड Rhea Ripley रिप्टाइट लगाती है एंड वन टू एंड थ्री होता है एंड Rhea Ripley इस वाले मैच के अंदर हमें चैंपियनशिप को सक्सेसफुली रिटेन करते हुए दिखा देती है। फिर होता है Brock Lesnar and Cody Rhodes का मैच। Cody Rhodes अपने एक हाथ को इंजर्ड है ही एंड Brock Lesnar जो है एफ फाइव वगैरह पर लगाते किमुरा लॉक ट्राई करते हैं, आर्म को बहुत मारते हैं एंड आखिर में Brock Lesnar जो है बहुत तगड़ा किमुरा लॉक लगाते हैं। Cody Rhodes टैप आउट तो नहीं करते लेकिन जो है यहाँ पर मैच जो है हमें एंड होता हुआ दिखा देते हैं एंड Brock Lesnar जीत जाते हैं। यहाँ पर से हमें थिंग दिखा देती, बाकी Brock Lesnar के इस वाले मैच के अंदर विक्ट्री होते हुए दिखा देती हैं। और फिलहाल जो यहाँ पर से जो किमुरा लॉक है उसके कारण एक तरीके से पास आउट होते हैं जो कि हमें ये थिंग दिखा देती है, ऐसा डब्ल्यू डब्ल्यू दिखाती है। लेकिन जो भी ओवरऑल Brock Lesnar के हमें इस वाले मैच के अंदर विक्ट्री होते हुए दिखा देती है। एंड यहाँ पर से इसके बाद आता है शो का बड़ा match, main event Roman Reigns Kevin Owens Roman Reigns Solo Sikoa versus Kevin Owens Sami Zayn. Match अच्छा होता है एंड Roman Reigns जो है पहले तो आते नहीं लेकिन इसके बाद आते तो मैच काफ़ी अच्छा होता है। एंड मैच के अंदर फाइनली जो है एक Roman Reigns जो है अपना मैच खत्म करने के लिए आ रहे होते हैं। Kevin Owens को जो है रेफरी डाउन होता है, रोमन इसका गलती से मुंह लगता है। एंड इसके बाद ऊसोस की इंटरप्शन होती है, सोलो सिकोआ जो है को सुपर किक लगाते हैं लिटरली ऊसोस। जी हाँ गाइज, सोलो सिकोआ को डबल सुपर किक लगाते हैं। इसके बाद रोमन ऐसी चीज़ देखते रोमन जे के ऊपर जो है गुस्सा होते हैं, लेकिन पीछे से फाइनली जिमी ऊसो ने वो चीज़ कर दी कि बहुत लंबे टाइम से करने वाले थे वो। Jimmy Uso ने Roman Reigns को सुपर किक लगा दी है। जी हाँ, क्राउड का काफ़ी कमाल का इसके ऊपर रिएक्शन था। एंड इसके बाद जो है जिमी जे की तरफ देखते दोनों एक दूसरे को घूरते हैं, लेकिन जे ऊसो भी अटैक करते हैं, double super kick Roman Reigns को पड़ती हैं और फाइनली ब्लड लाइन का ब्रेकअप हो चुका है। इसके बाद जो वो जाते हैं और फिर जो सोलो सिकोआ को पिन करते हैं एंड वन टू एंड थ्री होता है। टाइटल्स रिटेन हो चुकी है। Roman Reigns अपने रिंग से बाहर जो है बहुत मतलब हैरान परेशान से देख रहे हैं एंड Kevin Owens Sami Zayn मजे से अपने टाइटल को रेस कर रहे हैं। एंड दूसरी तरफ एंट्रेंस रैंप की तरफ ऊसो जो है यहाँ पर से Roman Reigns को घूर रहे, तो काफ़ी कमाल के एंड हो चुका है। एंड night of champions एक तगड़े वे में एंड हो चुका है। एंड फाइनली ब्लड लाइन हार चुकी है और ब्लड लाइन टूट चुकी है, जो कि आने वाले समय में देखना इंटरेस्टिंग है। एंड फाइनली Jimmy Uso ने एंड जे ऊसो ने वो चीज़ करी एंड डेफिनेटली काफ़ी तगड़ी चीज़ हमें कल रात दिखा देती है। बाकी फिलहाल गाइस आपका night of champions के बारे में क्या कहना है कमेंट के अंदर बताना जरूर। एंड फिलहाल आज की वाली वीडियो बस इतनी सी थी। वीडियो पसंद है तो आप लोग लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब कर सकते हो। एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।